नमस्कार दोस्तों अगर आप भी वायतिकर के टीम के फैन है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें क्योंकि इस वीडियो में हम बताने वाले हैं बाहतीकर के लिए बहुत बड़ी खुसपवी निकल के आ रही है तो दोस्तों आईपेल दोज़ाट टेईश में टीम इंडिया के लिए मिल सकता है भारत और बिराट जैसा खुकार बल्लेबाज जो गेंदमाजों के दिल में हल्चर पैदा कर देता है आईपेल दोज़ाट टेईश में जब भी है किलाडी क्रिश पर उतरता है तो यह अपनी तोभानी बल्लेबाजी से बिरोधी टीम के गेंदमाजों क दच्चे उड़ा सकता है बता दें कि इस साल 2023 में बंडे वल्ल्ड कप भारत की धरती पर ही खेला जाना है ऐसे में आईपेल 2023 में टीम इंडिया को एक ऐसा खतरनाक बल्लेबाज मिल गया है जो उसका 2023 वल्ल्ड कप ट्रॉफी जीतने का सपना पूरा कर सकता है आईपेल 2023 मे इंडिया को रितुराज गाइकबाड जैसा खतरनाक बल्लेबाज मिल गया है जो बाहते करके टीम इस समय मिडल ओर्डर में एक बहतनी बल्लेबाज की कमी महसूद कर रही है लेकिन रितुराज गाइकबाड 2023 में वर्ल्ड कप से पहले टीम इंडिया को इस कमी को पूरा कर स सीजन के पहले मैच में 50 गेंदों पर 92 रहों की विसपोट पारी खेली थी जिसमें 4 चौके और 9 छक्के सामिल थे रितुराज गायकवार्ड का बल्ला अभी सांत नहीं हुआ है सौमबार्वू लखनू सुपर जाइटन के खिलाब IPL मैच में गायकवार्ड ने 31 गेंदों पर 169 रन बनाने के बाद चेनी सुपर कींग के ओपनिंग वल्ले वाज गायकवार्ड औरंज केप में सबसे आगे हैं आई पेल दोजाद के इसमें गायगवाड गेंदवाजों के दिल में दैसत पैदा कर रहे हैं में देशनि डौनी और की रितुराज काई कइन का अगला कफ्तान बनाया कप्तान के तोर पर त्यार भी कर सकती है गायकवार ने 2020 में IPL के लिए डेवु किया था दोनी के बाद ये खिलारी चेनली सुपर किंग की कप्तानी कपरवल दावेदार नजर आ रहा है इसमें चेनली की टीम को चोथी बार चेंपियन से बनाने में एहम केदा निभाने वाले सालामी बल्लेवाज रितुराज गायकवार सेयद मुस्थाक अली ट्रॉफी में महाराष्ट की कप्तानी भी कर चुके हैं तो दोस्तो जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तो और हमारे चैनल को सब्सक्राब करें ताकि हमारी हर नई वीडियो की अप्टेट सबसे पहले आप तक मिल सके थैंकी दोस्तो जैहिन धन्वाद